Hello everyone, welcome back to my channel. So episode nine की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर टियान अपने नए प्रोजेक्ट्स के बारे में सबको एक्सप्लेन कर रही होती है और वो सबसे पूछती है कि अगर किसी को कोई डाउट है तो वो उससे क्लियर कर सकता है। तभी वहाँ पर यूरान के साथ एक लड़का आता है और वो बोलता है कि मुझे एक डाउट है। तो टियान उसे बोलती है हाँ बताओ। वो लड़का उसे बोलता है क्या आपने कंपनी के बारे में रिसर्च किया है, कंपनी के पास कितना पैसा है और वो इस प्रोजेक्ट में पैसा लगा भी सकता है या नहीं, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में हमें दस मिलियन लगेंगे और एक्स्ट्रा लेबर के भी बहुत सारे खर्चे लगेंगे। आपका जो ये आइडिया है ये बहुत ही महंगा पड़ जाएगा इस कंपनी के लिए। तो अगर ये प्रोजेक्ट फेल होता है तो क्या आप इसका भरपाई करने के लिए रेडी हो? तो यहाँ पर यूरान बोलती है कि हाँ ऑफ कोर्स ये तो पैसे भरेगी ही, आखिर इसने ही तो ये न्यू आइडिया लगाया है ना। उसके बाद यहाँ पर यूरान बोलती है बोलो अगर इस कंपनी का लॉस हुआ इस प्रोजेक्ट के कारण तो क्या तुम पैसे भरोगी? तो यहाँ पर टियान जो है वो कुछ नहीं बोलती और शांत हो जाती है। लेकिन तभी चेन उसके पास आता है और, और वो टियान की हेल्प करता है और बोलता है भले ही ये आइडिया हीशान का है लेकिन इस प्रोजेक्ट में कितना इन्वेस्ट करना है और इस प्रोजेक्ट को मार्केट में लाना है या नहीं, ये आइडिया मेरा था। तो यहाँ पर जो लड़का रहता है वो बोलता है कि आपका तो जो पहले वाला प्रोजेक्ट था, प्रोजेक्ट का प्लान भी आपने चेंज कर दिया और अब आप ये नए प्रोजेक्ट में फिर से पैसा लगा रहे हैं, तो क्या अगर ये प्रोजेक्ट फेल हो जाएगा तो आप इसका भरपाई करेंगे? तो यहाँ पर चेन बोलता है हाँ मैं मानता हूँ कि जो प्रीवियस प्रोजेक्ट था उसे मैंने खराब कर दिया, लेकिन इस प्रोजेक्ट की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूँ और अगर इस प्रोजेक्ट में कुछ लॉस भी होता है तो उसका पैसा मैं भरूंगा कंपनी को। चेन की ये बातें सुनकर यूरान बहुत जलने लगती है कि वो किस तरह से टियान को सपोर्ट कर रहा है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है टियान उसके पास आती है और वो देखती है कि वो काम कर रहा है और उसे देखकर वो सोचती है कि आखिर चेन ने मेरी बहुत हेल्प की है, मुझे इसे कुछ ट्रीट देना चाहिए। तो वो चेन को बोलती है कि क्या इस सैटरडे तुम मेरे साथ डिनर पर चलोगे? तो चेन उसे बोलता है कि एक मिनट रुक जाओ, अभी मैं मीटिंग में हूँ। उसके बाद यहाँ पर टियान जो है वो चेन के रिस्पॉन्स का वेट कर रही होती है। तभी चेन उसे मैसेज करता है और बोलता है कि ठीक है डन, मैं इस सैटरडे तुम्हारे साथ डिनर के लिए चलूंगा। तो यहाँ पर टियान बहुत खुश हो जाती है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर चेन टियान के कहने पर डिनर के लिए आ जाता है और इधर टियान भी आ जाती है, लेकिन वो जैसे ही चेन को देखती है वो पहले अपना मेकअप वेकअप ठीक कर लेती है। उसके बाद तभी चेन ये चीज देख लेता है और वो मन ही मन हंसने लगता है। उसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है कि टियान आती है चेन के पास, तो चेन उसे देखकर हंसता है। तो टियान उसे बोलती है कि सॉरी मुझे माफ कर देना, मैं लेट हो गई, और उसे झूठ बोलती है कि एक्चुअली मैं इतना जल्दी में थी कि मैं, मैं अपना मेकअप भी नहीं कर पाई। तो टियान की ये बात सुनकर चेन हंसता है क्योंकि उसे तो पता रहता है कि वो पूरा मेकअप कर कर आई है। तो वो उसे बोलता है कि अरे कोई बात नहीं, मैं भी उतना रेडी होकर नहीं आया हूँ, मुझे भी जो भी मिला मैं वो पहन लिया। उसके बाद टियान उसे बोलती है तो चले खाने? तो चेन बोलता है कि हाँ चलो इस रेस्टोरेंट में चलते हैं। तो टियान सोचती है कि ये रेस्टोरेंट तो बहुत छोटा है, ये मुझे यहाँ लेकर क्यों आया है। उसके बाद वो उसे बोलती है कि मिस्टर चेन थैंक यू मेरा बजट सेव करने के लिए। तो चेन उसे बोलता है कि ये तुम कैसी बातें कर रही हो, ये प्लेस भी बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, यहाँ पर जो नूडल्स मिलते हैं वो बहुत ही एक्सपेंसिव है, मैंने टीवी पर देखा है। उसके बाद वो उसे बोलता है तुम्हें यहाँ पर ट्रीट नहीं देनी है क्या, तो हम लोग किसी एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट में चले। तो टियान बोलती है कि नहीं नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि वो लोग घर आ जाते हैं और यहाँ पर टियान उसे शैम्पेन पिलाती है और यहाँ पर चेन बस टियान को ही देख रहा होता है और वो मन ही मन सोचता है कि पहले इसने मुझे डिनर पर बुलाया और अब ये मुझे शैम्पेन पिला रही है, आखिर इसके मन में चल क्या रहा है। उसके बाद टियान उसे देखती है और बोलती है शायद आपने सही गेस किया है, आप जो भी सोच रहे हो आप बहुत सही सोच रहे हो, एक्चुअली मुझे आपको कुछ बताना है। यहाँ पर टियान चेन को कन्फेस करने वाली होती है कि वो उसे लाइक करती है। उसके बाद टियान बोलती है एक्चुअली मुझे आपको कुछ बताना था, हम लोग एक दूसरे को ज्यादा सालों से तो नहीं जानते, हमें बस एक महीना ही हुआ है मिले हुए, बट आप मुझे बहुत अच्छे तरीके से जान गए हो, मेरी फैमिली बैकग्राउंड और सब कुछ, आपने मेरी ग्रैंडमा की भी हेल्प की, मेरी ग्रैंडमा को ढूंढा और आप ऑफिस में भी मेरे बहुत हेल्प कर रहे हो। जब आपसे पहली बार मिली थी उसके बाद से मैंने आपके अंदर बहुत सारे नए चेंजेस देखे। यहाँ पर चेन चुपचाप टियान की बातें सुन रहा होता है। उसके बाद टियान उसे बोलती है कि मुझे पता है वैसे तो हम लोग बिजनेस पार्टनर हैं, लेकिन कुछ बातें हैं जो मुझे आपसे कहनी है। तभी यहाँ पर चेन समझ जाता है कि वो उसे प्रपोज करने वाली है, तो वो टियान के करीब जाता है और वो बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है और उसे किस करता है। यहाँ पर टियान शॉक्ड हो जाती है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्द इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊंगी, उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।